नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ स्टेयर की। कितने तरह की हमारी स्टेयर होती हैं और किस स्टेयर को हम क्या बोलते हैं। पहले नंबर पर हमारी आती है Straight flight stair, Hindi में बोले तो सीधा जीना। अगर मैं इसके परिभाषा की बात करूं, जब एक तल से दूसरे तल पर जाने के लिए सीढ़ी को बिना मोड़े बनाया जाता है, मतलब एक सीधी पंक्ति में जब सीढ़ी को बनाया जाता है, आप देख सकते हैं एक फ्लाइट में बिल्कुल सीधी फ्लाइट है, बिल्कुल यहाँ से ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर जाने के लिए। इस सीढ़ी में आपको कहीं भी कोई मोड़ दिखाई नहीं दे रहा है, ये बिल्कुल सीधी जा रही है ग्राउंड फ्लोर से फर्स्ट फ्लोर पर। तो इस तरह की सीढ़ी को हम सीधा जीना या फिर Straight flight stair कहते हैं। दोस्तों ये सीढ़ी वहां पर बनाई जाती है जहां पर हमारे पास लंबाई में तो ज़्यादा जगह होती है पर चौड़ाई में हमारे पास कम जगह होती है। इस तरह की सीढ़ी वहां पर जो है वो हमको बनानी होती है। तो आप देख सकते हैं थ्री डी में ये हमारी सीढ़ी जो है इसको हम बोलते हैं Straight flight stair, ठीक है, Hindi में सीधा जीना इसको बोलते हैं। सेकंड जो हमारा Staircase होता है वो होता है हमारा Quarter Turn Stair, ठीक है, समकोण मोड़ जीना इसको Hindi में बोलते हैं। इसकी जो परिभाषा है वो मैं आपको पहले बता देता हूँ। दोस्तों इस तरह की सीढ़ी को दो फ्लाइट में बनाया जाता है, ठीक है, और दोनों फ्लाइट के बीच का जो एंगल होता है वो 90 डिग्री होता है, तो इसीलिए इसको समकोण मोड़ जीना कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, नाम से पता लग रहा है, एक फ्लाइट ये है और एक फ्लाइट ये है, तो दो फ्लाइट होगी और इनके बीच का जो एंगल आप देख रहे हैं ये 90 डिग्री होता है, तो इसीलिए इसको समकोण मोड़ जीना कहा जाता है या फिर इंग्लिश में Quarter Turn Stair इसको कहा जाता है। थ्री डी में आप देख सकते हैं, आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा किस तरह की स्टेयर को हम समकोण मोड़ जीना कहते हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें जो चौकी बनती है, लैंडिंग जो बनती है, वो भी इसमें आप देख सकते हैं आधी लैंडिंग इसमें होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आधी लैंडिंग है, पूरी लैंडिंग नहीं होती। पूरी लैंडिंग अगर होती तो इस तरह से ये तीन फीट बाई तीन फीट मतलब छः फीट की हो जाती। एग्जाम्पल के लिए बोल रहा हूँ मैं, तो अभी यहाँ पर आधी लैंडिंग आपको दिखाई दे रही होगी। तो इस तरह की Staircase को दोस्तों हम जो है Quarter Turn Stair बोलते हैं। थर्ड नंबर पर हमारे आता है Dog Legged Stair. दोस्तों Dog Legged Stair जो होती है हमारी वो हाई राइज बिल्डिंग में, और इस स्टेयर में भी दो फ्लाइट आपको देखने को मिल जाएगी और लैंडिंग इसमें फुल आपको जो चौकी होती है हमारी वो आपको इसमें फुल चौकी मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको Quarter Turn Stair बताया था उसमें हाफ आधी चौकी आपको देखने को मिलती है, इसमें आप देख सकते हैं इसमें आपको फुल चौकी मिल जाएगी देखने के लिए।
और इन दोनों फ्लाइट का जो एंगल होता है, इसमें दो फ्लाइट होती हैं और इसमें जो दोनों फ्लाइट का जो एंगल होता है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये एंगल 180 डिग्री पर होता है, ये 180 डिग्री यहाँ पर होता है, ठीक है, 180 डिग्री आपको यह याद रखना है। डॉग लेग स्टेयर के बीच जो एंगल बनता है वो 180 डिग्री का बनता है। तो आप देख सकते हैं इस स्टेयर को हम डॉग लेग स्टेयर कहते हैं। फोर्थ नंबर पर हमारी आती है Circular Stair. आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ये हमारी जो स्टेयर होती है, इस तरह की स्टेयर हमारी Circular Stair होती हैं। दोस्तों Circular Stair में जो जितना भी स्टेप होता है वो भी सर्कुलर होता है, घुमावदार होता है और इनका जो एक्सिस है वो एक सेंटर पर होता है, ठीक है। आप यहाँ पर देख सकते हैं Circular Stair आप आ, को अच्छे समझ में आ जाएगा थ्री में बिल्कुल कहलाती है। तो ये Circular Stair थी। जो हमारा फाइव नंबर पे स्टेयर आता है वो आता है हमारा Bifurcate Stair. Bifurcated Stair आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये हमारा Bifurcate Stair है। इसकी परिभाषा की हम बात कर लेते हैं। दोस्तों ये जो Staircase होती है, पहले तो एक फ्लाइट इसमें होती है, आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले एक सिंगल फ्लाइट में जाएगी, कलर से आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर पहले एक सिंगल फ्लाइट में जाता है, उसके बाद एक लैंडिंग आता है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक सिंगल फ्लाइट में गया, उसके बाद ये लैंडिंग आया, लैंडिंग के बाद ये दो फ्लाइट में विपरीत दिशाओं में दो फ्लाइट में ये बदल गया, एक इस साइड हो गया और एक साइड इस साइड हो गया। तो इस तरह की स्टेयर को हम क्या बोलते हैं, Bifurcated Stair बोलते हैं। सिक्स नंबर पर आती है हमारी Spiral Stair. दोस्तों Spiral Stair आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, Spiral Stair जो होती है ये ज़्यादातर लोहे की दोस्तों बनाई जाती है और बीच में आप देख सकते हैं एक पिलर लगा हुआ है, एक पिलर लगाया जाता है और जो स्टेप है इसी पर जो है स्टेप को मतलब इसी से कनेक्ट किया जाता है। यहाँ पर पिलर लगा हुआ है और इसी से जो है सारे स्टेप, घुमावदार स्टेप यानी कि Circular Step इससे जो है कनेक्ट कर दिए जाते हैं इसी पिलर से। तो इस तरह की स्टेयर को हम Spiral Stair कहते हैं। तो मैंने अभी आपको बताया ज़्यादातर ये स्टील की या फिर लोहे की बनाई जाती है। तो दोस्तों लास्ट सेवन नंबर का हमारा स्टेयर जो है वो है हमारा, आप देख रहे, देख सकते हैं यहाँ पर, इसको हम Hindi इंग्लिश में इसको बोलते हैं Ladder. ये स्टेयर लोहे की भी होती है और लकड़ी की भी होती है और ये स्टेयर दोस्तों परमानेंट भी होती है और टेम्परेरी भी होती है। परमानेंट आपने देखा होगा कि कहीं-कहीं जो मॉडर्न घर बनते हैं वहाँ पर एक थोड़ा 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 दूरी पर जो है ये स्टेयर आपने देखी होगी मॉडर्न हाउस में, और या फिर आपने इसको टेम्परेरी देखा होगा, कभी आप अपना दुकानों में कोई सामान इस पे चढ़कर निकालता है अगर थोड़ा हाइट पे होता है तो, तो इस तरह की सीढ़ी भी हमारी होती है, लकड़ी या फिर लोहे की बनी होती है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको पसंद आया है हमारा ये वीडियो तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और अगर, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।